लगता है मांझी जी को मलाईदार मंत्री में शामिल नहीं किया जा रहा होगा, इसलिए निश्चित तौर पे इतिहास देख लीजिए, नीतीश कुमार जी भी उन्हें बिहार का नंबर 1 कुर्सी पर बैठाने का काम किए।
इसी का भड़ास निकाल ले क्या?
आज क्या हालात हुई थी, माननीय लालू जी के साथ उनका गठबंधन था। तो इनका तो स्वभाव ही रहा है कि बार्गेनर हैं ये लोग। 12 सीट हैं, ये लोग पिछलग्गू हैं और पूरी तरह से इनको भी भय है ईडी का, सीबीआई का, इनकम टैक्स का, इसलिए पूरी तरह से ताकत नहीं इनमें कि ये मांग रख सके, इसके लिए आंदोलन कर सके, इसके लिए लड़ाई लड़ सके। पूरी तरह से नतमस्तक है। माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश जी शर्मसार हो गए आप, पूरा बिहार शर्मसार हो गया। अगर तेजस्वी यादव जी को घमंड होता, अभिमान होता तो ranvijay sahu को राष्ट्रीय जनता दल का प्रधान महासचिव कभी नहीं बनाते। आईने में अपना चेहरा देख लें, लेकिन बिहार की आवाम समझती है कि तेजस्वी प्रसाद यादव जी के प्रति क्या स्नेह है, क्या प्यार है।
नमस्कार, स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं हूं आपके साथ संजीव सिंह। देखिए, तमाम चर्चाओं के बीच प्रधानमंत्री मोदी के शपथ ग्रहण से ठीक पहले पूर्व सीएम व नवनिर्वाचित सांसद jitan ram manjhi को एक कॉल ही किया जाता है कि उसके तेवर ही बदल जाते हैं। दरअसल शपथ ग्रहण से पहले आज प्रधानमंत्री मोदी टी पार्टी पर कई ऐसे मंत्री हैं जिनके नाम चर्चाओं में था, उनको बुलाते हैं और इसी कड़ी में jitan ram manjhi को भी फोन जाता है। इसके बाद वो टी पार्टी में शामिल होने के लिए घर से बाहर निकलते हैं। मीडियाकर्मी जब उनसे पूछताछ करने आते हैं कि आपको कॉल आया है, कौन सा मंत्री पद मिलेगा, इसी बात को लेकर के उसे पूछताछ कर रहे थे। इसी दौरान मीडियाकर्मी पर जम करके भड़के और कह दिए हैं कि मारपीट करेंगे तभी आप लोग भागिएगा। देखिए, इसके बाद अब राजनीतिक भूचाल आ गया है कि आखिर jitan ram manjhi के भाषा, उसके सुर इस तरह से बदल क्यों गए हैं। इसी तमाम मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मोरवा विधायक ranvijay sahu जी हैं। क्या कहेंगे, jitan ram manjhi तो पूरे भड़क रहे हैं मीडिया पे।
देखिए, ये लगातार ये लोग बार्गेनर हैं। बिहार और देश स्तर पर ये लोग राजनीति में बार्गेन करने का काम, जनता के तकलीफ से, जनता के दुख से, जनता के उम्मीद से, जनता के भरोसा से, जनता के विश्वास से इन्हें कोई मतलब नहीं है। जन विश्वास में कोई मतलब नहीं। आखिर बिहार का मुद्दा क्या है? बिहार का मुद्दा है विशेष राज्य का दर्जा, विशेष पैकेज। आज बिहार में जिस प्रकार से माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव ने एक साहसिक कदम उठाया और बिहार में जातीय जनगणना करवाया, आज बिहार में जो जातीय आरक्षण का सीमा था उसके सीमा को उन्होंने बढ़ाने का काम किया। तो बिहार पूछता है मांझी जी से, बिहार पूछता है माननीय प्रधानमंत्री जी से कि क्या बिहार में और जैसे चुनाव बिहार में जैसे जातीय जनगणना हुआ उसी प्रकार से क्या देश स्तर पर करेंगे, क्या आरक्षण की सीमा आप बढ़ाएंगे? तो मांझी जी आखिर किस रूप में जनता के बीच में जनता के भरोसों को चकनाचूर कर रहे हैं। लगता है मांझी जी को मलाईदार मंत्री में शामिल नहीं किया जा रहा होगा, इसलिए निश्चित तौर पे इतिहास देख लीजिए, जो माननीय नीतीश कुमार जी भी उन्हें बिहार का नंबर 1 कुर्सी पर बैठाने का काम किया, आज क्या हालात हुई थी।
इसी का भड़ास निकाल रहे क्या?
माननीय लालू जी के साथ उनका गठबंधन था। तो इनका तो स्वभाव ही रहा है कि बार्गेनर हैं ये लोग। जनता ऐसे लोगों को निश्चित रूप से पहचानती है, देखती है, अब वक्त पर फैसला लेती है।
ऐसे लगातार जो है विशेष राज्य के दर्जा की मांग जेडीयू वाले भी कर रहे थे और लगातार कल मीसा भारती भी बोली यही मौका है नीतीश कुमार को मांगनी चाहिए विशेष राज्य का दर्जा। क्या लग रहा है कि इस वक्त अगर चाहे ये लोग तो मांग सकते हैं या ये लोग मंत्रिमंडल में उलझ के रह जाएंगे?
देखिए, हिम्मत नहीं है इनमें। ये लोग 12 सीट हैं, ये लोग पिछलग्गू हैं और पूरी तरह से इनको भी भय है ईडी का, सीबीआई का, इनकम टैक्स का, इसलिए पूरी तरह से ताकत नहीं इनमें कि ये मांग रख सके, इसके लिए आंदोलन कर सके, इसके लिए लड़ाई लड़ सके। पूरी तरह से नतमस्तक है। आप देखिए बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी का बॉडी लैंग्वेज देखिए, पूरा देश और बिहार शर्मसार होता है। माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश जी शर्मसार हो गए आप, पूरा बिहार शर्मसार हो गया। 14 करोड़ जनता के प्रतिनिधि आप हैं। तो बिहार हर चीज पर बारीकी से अध्ययन करता है और देखता है और आने वाला भविष्य के रूप में तेजस्वी जी को बिहार का बड़ा भविष्य मानता है।
जब papu yadav का एक बयान काफ़ी चर्चाओं में है, उन्होंने कहा है कि अगर तेजस्वी यादव के अंदर घमंड नहीं होता तो इंडिया अलायंस गठबंधन को बिहार में 25 सीटें और मिलती। कैसे देखते हैं उनके बयान?
देखिए, तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने तो साबित किया है पिछले 15 वर्षों में बिहार की राजनीति में परिपक्वता, धैर्य और अनुशासन, लोगों का सम्मान, बुजुर्गों का आशीर्वाद, नौजवानों का साथ। आप बताइए, पूरे बिहार स्तर पर उन्होंने 144 टिकट बांटने का काम किया था 2020 में। आज बिहार में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर के आए तो तेजस्वी प्रसाद यादव जी आए। और इस चुनाव में भी 23 टिकट उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल के सिंबल पर बांटने का काम किया। आप देखिए, सभी वंचित, कमजोर, अति पिछड़ा, वैश्य, अल्पसंख्यक, तमाम लोगों को, स्वर्ण जाति से भी लोगों को उन्होंने टिकट देने का काम किया। तो लोग कहते हैं, कहने और सुनने में और दिखने में हमने तेजस्वी यादव जी को परखा है। अगर तेजस्वी यादव जी को घमंड होता, अभिमान होता तो ranvijay sahu को राष्ट्रीय जनता दल का प्रधान महासचिव कभी नहीं बनाते। पिछड़ा जाति से हम आते हैं, कमजोर वर्ग से आते हैं, जिसका मुंह देखने से जतरा खराब होता है, तेली जाति से आते हैं। उन्होंने सम्मान देने का, ये घमंड नहीं है, सम्मान है। इसलिए लोग अपने आप को जो आईने में अपना चेहरा देख लें, लेकिन बिहार की आवाम समझती है कि तेजस्वी प्रसाद यादव जी के प्रति क्या स्नेह है, क्या प्यार है, क्या इकबाल है, क्या विश्वास।
चलिए, बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat> तो हमारे साथ बात करते ranvijay sahu जी ने साफ तौर पर कहा है कि तेजस्वी यादव के अंदर घमंड नहीं है, ये बिहार की आम जनता जानती है। और साथ ही साथ jitan ram manjhi के बयान को लेकर के भी इन्होंने कह दिया है कि उन्हें मलाईदार मंत्री हो सकता है नहीं मिल रहा हो, इसलिए वो अपना भड़ास निकाल रहे थे। क्या कुछ कर रहे थे आप भी सुन रहे थे, आप भी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स के माध्यम से दे सकते हैं। आप भी देख रहे थे Live Bihar. बहुत बहुत धन्यवाद।